Hello friends, welcome to royal study tradition of success. Friends, आज के इस वीडियो में हम MP police SI constable 2019 के लिए जीके के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जी हाँ, MP GK की स्पेशल सीरीज ये होने वाली है, उसका Part 5 ये रहेगा। देखिए, VYAPAM के द्वारा जो सबसे ज़्यादा बार जो क्वेश्चन पूछे गए वही हमें जो ये सीरीज चल रही है इसमें डिस्कस कर रहे हैं। तो ये वीडियो आपके लिए यहीं से बहुत ही IMP हो जाता है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि यहाँ पे ये जो क्वेश्चन डिस्कस करेंगे बहुत बार जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं। यदि आप MP police MP constable की तैयारी कर रहे हैं तो आप परीक्षा ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सब इंस्पेक्टर कांस्टेबल दोनों की टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। जी हाँ, बहुत ही अच्छी टेस्ट सीरीज यहाँ पे आपको मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए, इसको अगर आपको डाउनलोड करना है परीक्षा ऐप को तो गूगल प्ले स्टोर पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दे रखी है, वहाँ से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप हमारे कूपन कोड ROYJGOV40 को यूज करते हैं तो अभी आपको इस पर 40% का पूरा डिस्काउंट मिल रहा है। तो यहाँ से जाकर बिल्कुल आप डाउनलोड कर सकते हैं और परचेस कर सकते हैं, क्योंकि 40% का भी डिस्काउंट चल रहा है। फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मिलेंगे आपको स्टडी से रिलेटेड ऐसे ढेर सारे वीडियोस। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं आज के क्वेश्चनों की ओर। उससे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। देखिए, हमने जो हमारे जो चैनल है इस पर बहुत सारे जो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए, जो फर्स्ट जो है MP GK की हमने पूरी जो प्लेलिस्ट बना के रखी है, इसमें आपको MP GK से रिलेटेड सभी वीडियो मिल जाएंगे। सेकंड नंबर बात आती है साइंस की। बायोलॉजी का जो चैप्टर है, आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं वो बायोलॉजी से आते हैं साइंस में अगर देखा जाए तो। ये भी हमने जो कि टॉपिक वाइज पूरा कंप्लीट करवा के रखा है। यदि आप आगे भी डिमांड करते हैं तो हम और लाने की कोशिश करेंगे, बट पहले आप इन्हें जाके देख लीजिए। उसके बाद में हम आते हैं नेक्स्ट जीके के बारे में। जीके के बारे में हमारा पार्ट अभी चल रहा है, जीके की सीरीज चल रही है 22-23 जो कि पार्ट हमने जो कि डाउनलोड अपलोड कर चुके हैं और आगे भी ये कंटिन्यू है। नेक्स्ट साइंस के बारे में डिस्कस करेंगे। साइंस का भी सेम ऐसा ही चल रहा है, वहाँ जाकर आप प्लेलिस्ट में पूरा देख सकते हैं। एमपी करंट अफेयर के मंथ वाइज जो कि वीडियोस अपलोड है, तो जनवरी से मई मंथ तक आप देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर 5 जो वीडियो है वो अपलोड कर चुके हैं। और उसके बाद में MP gk tricks के वीडियो चाहते हैं तो वो भी अपलोड है, और ऑल इंडिया gk tricks के वीडियो चाहते हैं तो वो भी पूरे अपलोड है। तो पूरे इसमें चले जाइए प्लेलिस्ट में, आपको पूरा जो वीडियो है वहाँ पे मिल जाएगा। बहुत सारे वीडियो हमने अपलोड कर चुके हैं, करीबन 150 मतलब 150 के समथिंग जो वीडियो है अपलोड कर चुके हैं अभी तक, तो वहाँ पर आप जाकर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में सबसे महत्वपूर्ण नदी द्वीप है। जी, मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है क्वेश्चन। तो मध्य प्रदेश में सबसे महत्वपूर्ण नदी द्वीप कौन सा है? देखिए, तवा, ओमकारेश्वर, इंदिरा गांधी, कोई नहीं। तो आपका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ओमकारेश्वर। जी हाँ, मध्य प्रदेश में सबसे महत्वपूर्ण जो नदी द्वीप है वो ओमकारेश्वर है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किस राज्य में स्तूपों का विशालतम संकेंद्रण है? तो किस राज्य, कौन सा राज्य है ये? देखिए, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा स्तूप है और स्तूपों का विशालतम संकेंद्रण इसको बोला जाता है।
नेक्स्ट, बांध जो भोपाल में स्थित है और कालिया सोत नदी का पानी नियंत्रित करने में सहायक है। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बनते हैं, बहुत बार बन चुके हैं भी है। तो देखिए ये जो भोपाल में स्थित बांध है ये कौन सा? भदभदा बांध है। कौन सा? भदभदा बांध जो कि भोपाल में स्थित है, जो कालिया सोत नदी का पानी नियंत्रित करने में सहायक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जी, भोपाल में पैदा हुए पटौदी के नवाब थे। तो कौन थे भोपाल में जो पैदा हुए वो पटौदी के नवाब थे? तो देखिए सैफ अली खान, मसूर अली खान, मंसूर अली खान, दोस्त मोहम्मद खान, दिलावर खान। तो इसका राइट आंसर रहेगा मंसूर अली खान। जी हाँ, जो कि भोपाल में पैदा हुए पटौदी के नवाब थे। आगे बढ़ते हैं, नर्मदा अपने दोनों तरफ जो कि संगमरमर को काटकर एक संकर घाटी, जो कि संकरी घाटी जिसको बोला जाता है, में सिकुड़ जाती है। इसे किस जिले में देखा जा सकता है? तो इसे जो देखा जाता है वो ग्वालियर, भोपाल, इंदौर, जबलपुर। तो इसका राइट आंसर रहेगा जबलपुर। जबलपुर में इसको देखा जाता है। आगे बढ़ते हैं, बटेश्वर मंदिर समूह कहाँ स्थित है? मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन, ये भी जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है एमपी कांस्टेबल 2016 के एग्जाम में। तो देखिए बटेश्वर मंदिर समूह कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे देखिए एरन, मुरैना, शिवपुरी और रीवा। तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका मुरैना। जी हाँ, मुरैना बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। मुरैना में बटेश्वर मंदिरों का समूह स्थित है। आगे बढ़ते हैं, किस नदी को मध्य प्रदेश की गंगा कहा जाता है? मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन, मध्य प्रदेश की गंगा, मालवा की गंगा, इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन है बनते रहते हैं। तो देखिए मालवा की जो गंगा कहा जाता है किसे कहा जाता है? कमेंट करके आप हमें बताइए। जी, किस नदी को मध्य प्रदेश की गंगा कहा जाता है? तो देखिए चंबल, बेतवा, नर्मदा और सोन। तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा बेतवा। जी हाँ, मध्य प्रदेश की जो गंगा कहा जाता है बेतवा को कहा जाता है। और मालवा की गंगा किसे कहा जाता है? आप कमेंट करके हमें बता दीजिए जल्दी से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काकड़मठ शिव मंदिर के लिए जाना जाने वाला सिहोनिया मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ये 2016 में पूछा गया था क्वेश्चन आपके एग्जाम में। तो देखिए श्योपुर, रतलाम, विदिशा, मुरैना। तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा मुरैना। जी हाँ, काकड़मठ जो शिव मंदिर है वो मुरैना में है, जो शिव सिहोनिया जो कि नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, चंबल नदी कहाँ से प्रारंभ होती है? मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन, चंबल नदी का उद्गम स्थल कौन सा है? तो इसका राइट आंसर रहेगा जानापाव पहाड़ी। ओके, जानापाव पहाड़ी से निकलती है चंबल नदी। देखिए अगर नदियों को आप ट्रिक से याद करना चाहते हो, जैसे कि हम आपको बता चुके हैं gk tricks की जो वीडियो उसमें चले जाइए आप, वहाँ पर पूरा आपको जो कि ट्रिक्स मिल जाएगी। तो वहाँ पर आप जाके इजीली कम समय में याद कर सकते हैं ट्रिक के जरिए। नेक्स्ट, तीर्थराज के नाम से जाना जाता है। मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, ये भी 2016-17 के एग्जाम में, दोनों एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। तो तीर्थ नाम के नाम से, तीर्थराज के नाम से किसे जाना जाता है? तो शिप्रा, नर्मदा, पंचमढ़ी, अमरकंटक। तो इसका राइट आंसर रहेगा अमरकंटक। अमरकंटक को तीर्थराज के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश में अजंता के समान गुफाएं कहाँ पाई जाती है? जी, तो ये जो गुफाएं पाई जाती है धार, सांची, विदिशा, एरन। इसका राइट आंसर है आपका धार। धार में जो बाघ की गुफाएं हैं मध्य प्रदेश में अजंता के समान गुफाएं हैं। तो यहाँ पे देखिए अजंता की जो गुफाएं हैं उनसे इनके बाघ की धार की जो गुफा है, बाघ धार की जो धार में स्थित है बाघ की गुफा है, तो इनसे इनकी तुलना की गई है। आगे बढ़ते हैं, मध्य प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक कृषि योग्य भूमि है? मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, कृषि योग्य भूमि किस जिले में है? तो जबलपुर, उज्जैन, भोपाल और इंदौर। इसका राइट आंसर रहेगा आपका उज्जैन। जी हाँ, सब सर्वाधिक जो कृषि योग्य भूमि है उज्जैन में है, तो उज्जैन यहाँ से बिल्कुल आपका राइट आंसर है। मध्य प्रदेश में नगरीय निकाय दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो जहाँ 12 जुलाई, 2 अगस्त, 22 नवंबर, 2 नवंबर। इसका राइट आंसर है 2 नवंबर। नगरीय निकाय दिवस जो मनाया जाता है एमपी में 2 नवंबर को मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, मध्य प्रदेश में किस नदी को सूर्य भगवान की बेटी कहा जाता है? मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, सूर्य भगवान की बेटी किसे कहा जाता है, किस नदी को कहा जाता है? ताप्ती नदी, नर्मदा नदी, सोन नदी, चंबल नदी। राइट आंसर है आपका ताप्ती नदी। जी हाँ, ताप्ती नदी जो है बिल्कुल आपका राइट आंसर है, जो कि सूर्य भगवान की इसको बेटी कहा जाता है। मध्य प्रदेश सरकार ने डिजिटल डाकिया योजना कहाँ से शुरू की थी? तो ये जो योजना शुरू की थी मध्य प्रदेश सरकार ने, इंडियन जो कि एमपी जो कि गवर्नमेंट ने स्टार्ट की थी इस योजना को, इंदौर से स्टार्ट की थी डिजिटल डाकिया योजना। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा आयोजित पहला अखिल भारतीय महिला हॉकी टूर्नामेंट किस स्टेडियम में प्रारंभ हुआ था? तो देखिए Gwalior stadium, Holkar stadium, Dhyanchand stadium, S Bagh stadium Bhopal. तो इसका राइट आंसर है एस बाग स्टेडियम भोपाल। आगे बढ़ते हैं, खजुराहो किस वंश के लिए धार्मिक एवं सांस्कृतिक केंद्र था? तो देखिए यहाँ पे वंश की बात की जा रही, खजुराहो किस वंश के लिए, तो देखिए प्रतिहार वंश, परमार वंश, चंदेल वंश, चालुक्य वंश। तो जो आपका राइट आंसर रहेगा चंदेल वंश रहेगा, क्योंकि चंदेलों का संबंध खजुराहो से रहा है। खजुराहो के जो मंदिर का निर्माण करवाया था वो भी चंदेल वंश के शासकों ने करवाया था। तो यहाँ पे इसके बारे में इतना आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। 2016 में किसे Lee Kuan Yew exchange fellowship से सम्मानित किया गया था? तो मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन ये जो कि पूछा जाता है आपके एग्जाम में, और करंट की दृष्टि से भी पूछे जाते हैं, क्योंकि व्यापम की आदत है 2-3 साल का जो करंट है पूछा जा सकता है व्यापम की एग्जाम में, वो पूछा भी गया है। अगर आपने एग्जाम दी है पिछली बार, जो कि 1-2 बार अगर आपने व्यापम की एग्जाम दी है तो आपको बखूबी पता होगा पूरा, क्योंकि व्यापम किस हिसाब से जो कि क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसका राइट आंसर रहेगा शिवराज सिंह चौहान। जी हाँ, 2016 में Lee Kuan Yew exchange fellowship से सम्मानित शिवराज सिंह चौहान को किया गया था। आगे बढ़ते हैं, प्रसिद्ध पर्यटन स्थल पातालकोट घाटी मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो पातालकोट घाटी के बारे में आप सभी ने सुना होगा, ये जो स्थित है छिंदवाड़ा में स्थित है, छिंदवाड़ा जिले में स्थित है पातालकोट घाटी। आगे बढ़ते हैं, प्रभाष जोशी पुरस्कार मध्य प्रदेश में किस खेल के लिए दिया जाता है? तो ये जो दिया जाता है मलखम के लिए दिया जाता है। प्रभाष जोशी पुरस्कार जो दिया जाता है मलखम में सर्वश्रेष्ठ जो प्रदर्शन के लिए दिया जाता है, मलखम के खिलाड़ी को दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं। मुकुंदपुर में दुनिया का पहला व्हाइट टाइगर सफारी का उद्घाटन किया गया है। यह मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो देखिए मुकुंदपुर जो है सतना के अंतर्गत आता है, तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर रहेगा सतना बिल्कुल राइट आंसर रहेगा, क्योंकि मुकुंदपुर जो आता है सतना के अंतर्गत आता है। तो ये अभी पिछली बार जो कि दुनिया का पहला व्हाइट टाइगर जो सफारी का उद्घाटन किया है ये वहीं पे मिला है सतना में। तो यहाँ मध्य प्रदेश के किस जिले में? तो सतना यहाँ पे बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश सरकार ने महिलाओं के खिलाफ हिंसा को रोकने के लिए काम करने वालों को पुरस्कृत करने के लिए कौन से पुरस्कार की स्थापना की? ये जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में पूछा गया था 2016 के एग्जाम में। तो इसका राइट आंसर देखिए यहाँ पे अरुणा शानबाग पुरस्कार, डायरेक्टली यहाँ से आपका राइट आंसर है। तो यहाँ पे आप ये याद रखिए अरुणा शानबाग पुरस्कार। आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश में किस शहर में को मीट लवर्स पैराडाइज कहा जाता है? तो मीट लवर्स पैराडाइज किस शहर को कहा जाता है मध्य प्रदेश के? तो जबलपुर, जो कि यहाँ पे बुरहानपुर, उज्जैन, भोपाल, ग्वालियर। राइट आंसर है आपका भोपाल। भोपाल को मीट लवर्स पैराडाइज कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश का बिजली बोर्ड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन, मुख्यालय से रिलेटेड जो क्वेश्चन है बनते हैं आपके एग्जाम में। जबलपुर, भोपाल, इंदौर, इन तीनों जो तीन जो जिले हैं इसमें सबसे ज़्यादा शहर मान लीजिए, जिले मान लीजिए सबसे ज़्यादा मुख्यालय, तो इन तीनों से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं मुख्यालय से रिलेटेड। तो मध्य प्रदेश का बिजली बोर्ड का जो मुख्यालय है जबलपुर में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। It was five past midnight पुस्तक के किस पर आधारित है? तो देखिए ये it was five past midnight जो पुस्तक आधारित है ये यहाँ पे 26/11, चरण पादुका कांड, भोपाल गैस त्रासदी, इसमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है भोपाल गैस त्रासदी। It was five past midnight जो पुस्तक है भोपाल गैस त्रासदी पर आधारित है। और ये जो भोपाल गैस त्रासदी हुई थी 1984 में हुई थी, तो यहाँ पर आपको इतना याद रखना है। मध्य प्रदेश के किस जिले में गेहूं का अधिकतम उत्पादन होता है? तो यहाँ पे आपके ऑप्शन मिले हुए आपको चार, छिंदवाड़ा, रतलाम, राजगढ़, होशंगाबाद। इसका राइट आंसर है आपका होशंगाबाद। तो यहाँ पर आपका जो सबसे ज़्यादा जो गेहूँ अधिकतम जो उत्पादन है होशंगाबाद में होता है। भारत भवन कहाँ स्थित है? मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन, भारत भवन कहाँ स्थित है? उज्जैन, ग्वालियर, भोपाल, जबलपुर। इसका राइट आंसर है जो कि भोपाल। सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है आपका, भारत भवन भोपाल में स्थित है। मध्य प्रदेश का एकमात्र आदिवासी खेल स्कूल कहाँ है? मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन, आदिवासी जो खेल स्कूल है, एकमात्र जो स्कूल है, यहाँ से देखिए एकमात्र अगर लग जाता है तो अपने आप में आईएमपी हो जाता है। तो एकमात्र आदिवासी खेल स्कूल कहाँ है? तो ये आपका है झाबुआ में। जी हाँ, झाबुआ में है आदिवासी जो कि एकमात्र आदिवासी खेल स्कूल। तो यहाँ पे आप ये इजीली याद रख सकते हैं और याद रखना भी चाहिए आपको, क्योंकि एकमात्र ऑटोमेटिक आईएमपी हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। भोपाल के अब्दुल लतीफ़ खान किस लिए विख्यात है? तो अब्दुल लतीफ़ खान किस उपलब्धि के कारण ये विख्यात है? तो ये सरोद वादक के रूप में, सारंगी वादक के रूप में, वायलिन वादक के रूप में, तबला वादक के रूप में। तो ये जो है सरोद जो कि वायलिन आपका बिल्कुल यहाँ से राइट आंसर नहीं हो सकता है, ये आपका राइट आंसर होगा सारंगी वादक के रूप में। जी हाँ, सारंगी वादक के रूप में ये जो कि विख्यात। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर रहेगा सारंगी वादक। इसमें वायलिन दे रखा है बट ये बिल्कुल राइट आंसर आपका नहीं है। सारंगी वादक ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट, विक्रम अवार्ड किन्हें दिया जाता है? तो विक्रम अवार्ड जो दिया जाता है राज्य के वरिष्ठ खिलाड़ी को दिया जाता है। किसे? राज्य के वरिष्ठ खिलाड़ी को दिया जाता है विक्रम अवार्ड। मध्य प्रदेश का प्रथम जिला जो बायोमास से ऊर्जा का उत्पादन करता है, तो ऐसा कौन सा जिला है मध्य प्रदेश का जो बायोमास से जो कि ऊर्जा का उत्पादन करता है? दतिया, कटनी, बैतूल, मुरैना। राइट आंसर है आपका बैतूल। बैतूल जो जिला है बायोमास से ऊर्जा का उत्पादन करता है। और ये जो बैतूल के अंतर्गत कसाई नामक एक गांव है, वहाँ पे किया जाता है। तो यहाँ पे आप ये याद रखिए, प्रथम जिला जो कि मुरैना है। मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम मसाला पार्क कहाँ स्थापित किया गया था? तो यहाँ पे देखिए छिंदवाड़ा, बालाघाट, डिंडोरी, झाबुआ। राइट आंसर है आपका छिंदवाड़ा। छिंदवाड़ा में सर्वप्रथम मसाला पार्क स्थापित किया गया है। गजरथ महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, महोत्सव या समारोह की बात की जाए तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपको एक ना एक तो एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अगर आपने 2017 की जो एग्जाम दी है, 16-17 की, तो आपको पता होगा कि जो महोत्सव समारोह से क्वेश्चन बने हैं आपके एग्जाम में। तो देखिए ये जो आपका राइट आंसर रहेगा, गजरथ महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो अशोकनगर, शाजापुर, गुना और शिवपुरी। तो राइट आंसर है आपका गुना। गजरथ से रिलेट कर लीजिए गुना को। गजरथ जो गज यानी हाथी होता है, हाथी बहुत बड़ा विशाल होता है, बहुत गुना जो ज़्यादा भारी होता है, तो गुना से आप ऐसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। गजरथ महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? गुना में मनाया जाता है। तो देखिए ये जो मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन थे, आपको भी पता लग गया होगा कि ये बहुत बार जो कि एग्जाम में पूछे गए हैं। मोस्ट एक्सपेक्टेड आईएमपी क्वेश्चन है, आपको और कहीं नहीं मिलने वाले है ये क्वेश्चन। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि यहाँ मिलेंगे आपको स्टडी से रिलेटेड ऐसे ढेर सारे वीडियो। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।